वीडियो बन रही थी लेकिन ठीक है, आप आ जाएं, इसी पे रख लें, यहीं पे रख लें, कोई नहीं मसला, मैं मेरे सर पे रख दें। अस्सलाम वालेकुम this is Bilal for videowaliSarkar और आज की इस वीडियो के अंदर जो फोन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ ये एक ऐसे ब्रांड की तरफ से है जो कि पाकिस्तानी मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेरे हिसाब से हमने इस चैनल के ऊपर उसको उतना कवर नहीं किया जितना हमें कवर करना चाहिए था। मैं जिस ब्रांड की बात कर रहा हूँ वो itel है और जिस फ़ोन की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है itel Vision 2s। अब इससे पहले कि मैं इस फ़ोन की बात करूं, मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा पाकिस्तानी मार्केट की, क्योंकि एक कंप्लेन जो कि मुझे आपकी तरफ से हमेशा देखने को मिलती है वो ये है कि बिलाल भाई आप जो फ़ोन हमारे पास यहाँ पर लाकर दिखाते हैं ना वो बहुत महंगे होते हैं। And I always ask this question कि यार मैं वो फ़ोन लेकर आता हूँ जो पाकिस्तानी मार्केट के अंदर बिक रहे होते हैं, तो आप कैसे कह सकते हैं कि भाई मैं हमेशा महंगा फ़ोन लेकर आता हूँ। वेल टर्न्स आउट के पाकिस्तानी मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो कैटेगरी है उसके अंदर itel जो है वो एक काफ़ी मेजर रोल प्ले कर रहा है और हमारे चैनल पर हमने इसको उतना कवर नहीं किया, तो will do it now. और अब हम इस चैनल के ऊपर itel को ज़्यादा से ज़्यादा कवर करेंगे। जो फ़ोन आज हम करने वाले हैं आ, ये itel Vision 2s है और अगर आप इसके Price tag की बात करते हैं तो ये चौदह हज़ार की रेंज में आता है। एग्जैक्ट Price tag मैं यहाँ पर डाल दूंगा, at the time of recording this video ये उसी रेंज के अंदर है। आ, दो जी बी बत्तीस जी बी वाला वेरिएंट आप देख सकते हैं, ऑफिशियल वारंटी के साथ ये आता है, तो ये बारह महीने की वारंटी में आ रहा है। Itel as a brand mobile phones के लिए पॉपुलर है, लेकिन इनकी बाकी Accessories भी बहुत अच्छी हैं। इनका टीवी हम पहले से चेकआउट कर चुके हैं, इनका साउंड सिस्टम भी हम चेकआउट कर चुके हैं और इनकी Accessories भी आती हैं। पाँच हज़ार एम एच की battery, six point five inches H D water drop display जो है वो यहाँ पर लगाया गया है। अब मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि आप जब बात करते हैं ना बीस हज़ार या उससे नीचे की किसी भी कैटेगरी की, तो वहाँ पर Display साइज़ जनरली बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर रहता है, क्योंकि सबसे पहले कंपनीज उसी के ऊपर जो है ना वो कमी करती हैं। यही वजह है कि इसके टॉप पर भी आप देख सकते हैं सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का जो Display साइज़ है वो मेंशन किया गया है। साइड पर लिखा हुआ है okay free protective cover included, तो भाई इसके साथ कवर आ रहा है। I think कुछ ब्रांड्स जो चार्जर निकाल रहे हैं ना उनको सोचना चाहिए। खैर box के ऊपर से ये जो स्लीव है मैंने उतार ली है। सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का Display है, दो जी बी बत्तीस जी बी की ऑप्शन जो है वो अवेलेबल है। अब ये भी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि यहाँ पर बत्तीस जी बी स्टोरेज है। ए आई ड्यूअल Camera लिखा हुआ है जिसमें मेन Camera आठ मेगापिक्सल का है, फेस अनलॉक है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, फोर जी की सपोर्ट दी गई है और वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर चिपसेट जो है वो इस फ़ोन के अंदर लगाया गया है। आ, फ़ोन का जो box है वो हमारे सामने यहाँ पर आ चुका है, इसको ज़रा अनबॉक्स कर लेते हैं। एंड ओके, काफ़ी टाइट है तो खोल लेते हैं भाई। आ, ओके, box के साइड पर उनने अपनी वो जो चीज़ें हैं जिनके बारे में पहले ही बात कर रहा था वो बनाई हुई हैं। बाय the way मैं itel के पेज के ऊपर भी लाइव आ रहा हूँ बहुत जल्दी, तो नेक्स्ट वीक के अंदर हमारा लाइव सेशन होगा, मैं अनाउंस भी कर दूंगा। Thank you for choosing itel family product. और box के अंदर आपको ये बुकलेट मिल जाती है जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको 12 महीने का जो वारंटी कार्ड है वो देखने को मिल रहा है, और उसके अलावा आपको एक हार्ड शेल केस देखने को मिल जाता है। मुझे याद नहीं है कि लास्ट टाइम किस फ़ोन के साथ हार्ड शेल केस निकला था। आ, इसकी वजह से ना थोड़ा सा टाइट फील होता है ये, लाइक जो सिलिकॉन केसेस होते हैं ना वो थोड़ा सा फ्लमजी फील होते हैं, ये ज़रा प्रोटेक्टिव शेल भी दे जाता है। बैक साइड पर Camera Setup की ऑप्शन है और फिंगरप्रिंट स्कैनर की भी ऑप्शन है, तो मुझे नज़र आ रहा है कि इसके अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर की भी ऑप्शन जो है वो ऑलरेडी अवेलेबल है। फ़ोन को हम साइड से टर्न ऑन कर लेते हैं बिफोर हम इसको यहाँ से निकाल लें। और एक और चीज़ जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है वो ये है कि box के अंदर आपको माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिल रही है, उसके अलावा आपको आपकी पावर ब्रिक देखने को मिल रही है, और ये पावर ब्रिक जो है पाँच वोल्ट एक एम्पेयर किया, तो कोई सरप्राइजेस नहीं है यहाँ पर भाई, पाँच वोल्ट एक एम्पेयर की जो पावर ब्रिक है वो दी गई है। लेकिन जिस चीज़ की वजह से मैं थोड़ा सा सरप्राइज हुआ था ना वो ये हैंड फ्री है। यहाँ पर box के अंदर आपको हैंड फ्री देखने को मिल रही है जो कि बीस पच्चीस हज़ार की रेंज में कोई भी ब्रांड जनरली नहीं दे रहा। I don't know कब से ये चीज़ कूल हुई है, लेकिन अब काफ़ी ब्रांड ने निकाल दी है। और ये वो हैंड फ्री भी इन ईयर Design में आती है जो कि ज़रा ज़्यादा साउंड आपको प्रोवाइड कर देगी। इनलाइन कंट्रोल्स हैं, सो नथिंग फैंसी, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि ये फ़ोन चौदह हज़ार की रेंज में आ रहा है और उस रेंज के हिसाब से यहाँ पर जो आपको वैल्यू मिल रही है एटलीस्ट अनबॉक्सिंग experience में वो तो काफ़ी अच्छी है। फ़ोन को भी हम चेकआउट कर लेते हैं। ओके, मेरे पास जो कलर मौजूद है वो इसका ब्लैक कलर है और सामने की तरफ अगेन वही जो फीचर्स हैं वो मेंशन किए गए हैं। ओके, आपको जो स्क्रीन प्रोटेक्टर है वो बिल्ट इन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच जो है उसका यूज़ किया गया है। नीचे वाली साइड पर फेयरली बिग चिन है, बेजल्स भी ठीक ठाक हैं, नज़र आ रहे हैं, लेकिन then again you have to understand कि this is the device जो कि काफ़ी एंट्री लेवल की डिवाइस है एंड उस हिसाब से this is not not too shabby यार ऑनेस्टली, मतलब मज़ेदार चीज़ है। Camera Setup के बिल्कुल नीचे वाली साइड पर आपको Speaker Setup मिल रहा है, तो डाउनवर्ड फेसिंग Speaker नहीं है बल्कि बैकवर्ड फेसिंग Speaker है, जिसकी वजह से I think थोड़ा सा साउंड मफल होगा जब ये फ़ोन टेबल पे लाई फ्लैट करेगा। फ़ोन को मैं Setup कर लेता हूँ, उसके बाद मिलते हैं। ओके भाई, फ़ोन यहाँ पर मैंने फाइनली Setup कर लिया है। इसका जो बैक पर फिंगरप्रिंट स्कैनर है उसको भी Setup कर लिया था और इसकी फेस आईडी को भी Setup कर लिया है। जहां तक बैक पर मौजूद फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात है तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्यूरेट लगा है। ये ज़रूर है कि अगर आपने Display ऑफ किया होता है तो कभी कभार हल्का सा स्प्लिट सेकंड ले जाता है, but then again fingerprint scanner की जो स्पीड है वो काफ़ी तेज़ है। जहाँ तक बात है फेस आईडी की, तो फेस आईडी फिंगरप्रिंट स्कैनर से थोड़ा कम स्पीड की है, लेकिन फेस आईडी भी काफ़ी डिसेंटली काम करती है और हिट एंड मिस मुझे फील नहीं हुआ, जो कि एक हैरानकुन बात है, because generally इस Price रेंज में आप एक्सपेक्ट करते हो कि एक्यूरेसी जो है वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहेगी। Weight हम चेक कर लेते हैं इस मोबाइल फ़ोन का, और मैंने गौर किया यार आप लोगों को अनबॉक्सिंग वीडियो में ज़्यादा डिटेल चाहिए होती है तो आज के बाद हम ज़रूर दिया करेंगे। पूरे 200 ग्राम का जो Weight है वो इस मोबाइल फ़ोन का आपको देखने को मिल जाता है, और अगर आप इस पर केस भी चढ़ा लेते हैं तो इस मोबाइल फ़ोन का जो Weight है वो दो दो सौ सत्रह ग्राम तक जो है वो चला जाता है। अब यहाँ पर एक एक करके चीज़ को लेकर चलते हैं। पहले तो अगर आप डिज़ाइन की बात करते हैं तो honestly speaking I don't find anything wrong with the design. मुझे डिज़ाइन काफ़ी डिसेंट लगा है और अगर आप थोड़ा सा ऊपर की रेंज में भी चले जाते हैं ना तो जनरली इसी टाइप का जो डिज़ाइन है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी दूसरी कंपनी की तरफ से भी। तो डिज़ाइन मुझे पसंद आया है। उसके अलावा अगर आप बात करते हैं इस मोबाइल फ़ोन की सिम सिचुएशन की, तो पीछे खड़ा फराज मुझसे पूछ रहा था कि बिलाल भाई इसका सिम इजेक्शन पिन जो है ना वो बॉक्स में नहीं निकला, तो उस चीज़ को मेंशन कर दीजिएगा। मैंने उसे बताया भाई सिम इजेक्शन पिन की ज़रूरत ही नहीं है। इसके जो बैक है वो रिमूवेबल है, आपके पास दो सिम कार्ड की जो ऑप्शन है वो यहाँ पर मौजूद है और उसके अलावा ऊपर वाली साइड पर आप मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हैं। और एक और चीज़ जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है वो ये है कि बैक पर मैन्युफैक्चर्ड इन पाकिस्तान बहुत ही प्राउडली मेंशन किया गया है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि this phone is manufactured in Pakistan, तो वो चीज़ भी एक अच्छी जा रही है। अभी तक भाई इस रेंज के फ़ोन ने जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग दिखाई है ना वो इस मोबाइल फ़ोन का Display है। Like look at this display, ये किसी भी तरह से आ, कम नहीं लगता। सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन में आता है और उसके अलावा ये सिक्स पॉइंट फाइव इंच का Display है। क्वालिटी वाली साइड से भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। इवन जो रिस्पॉन्सिवनेस है इस मोबाइल फ़ोन की वो भी काफ़ी मज़ेदार है। Again you have to consider the price, लेकिन ऐसा नहीं है कि मुझे कोई बहुत बड़ा ऑब्नॉक्शियस फीलिंग एरिया जो है वो नज़र आया हो। यहाँ पर एंड्रॉयड 11 गो जो है वो अपेरेंटली किया गया है, आ, तो यहाँ पर जो गूगल गो है वो अवेलेबल है, लेकिन बाकी जो सॉफ्टवेयर हैं वो नॉर्मल वर्जन में हैं। I don't know files का क्यों नॉर्मल वर्जन है, क्योंकि फाइल्स का गो वर्जन आता है मुझे पता है। तो कुछ फेसबुक जो है वो भी लाइट वर्जन में इंस्टॉल की गई है। ऑल्दो मुझे लगता ही है कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर इतनी पावर है कि अगर आप इसके अंदर फुल फ्लेज वर्जन का भी फेसबुक डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर इश्यूज नहीं आने वाले। एक और चीज़ जो कि मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा वो ये है कि अगर आप इसके सिस्टम में जाते हैं तो यहाँ पर आपको बाकी जो मेन highlights हैं वो पता लग जाती हैं। और यहाँ पर जो सीपीयू है वो एट कोर्स का मेंशन किया गया है। इसके अंदर एक यूनिसॉक का चिप है जो कि एट कोर चिप है और अभी तक की जो उसकी परफॉर्मेंस है I can say कि डे टू डे टास्क के अंदर आपको किसी भी किस्म का मसला नहीं आने वाला। और अगर आप एक ऐसा बंदा है जो कि यूट्यूब सर्फिंग करते हैं, व्हाट्सएप या सोशल मीडिया चलाते हैं, तो ये बड़े आराम से आपका जो ओवरऑल यूजेज है उसको पूरा कर देगा। जहाँ तक बात है इस मोबाइल फ़ोन के Speaker सिस्टम की, तो वो भी चेक कर लेते हैं भाई। मुझे अभी तो ठीक लग रहा है, लाउड तो ठीक है, लेकिन हम यूट्यूब देख लेते हैं।
दिखा देता हूँ। बेसिकली ये एक फिंगर स्लीव का सेट है जो कि गेमर्स यूज करते हैं। अब हमने कुछ कंपनीज की।
ओके भाई, तो अगर आप Speaker साउंड क्वालिटी की बात करते हैं तो मैं ये कहूँगा कि Speaker की लाउडनेस ठीक है, लेकिन हल्का सा मफल्ड फील होता है और जब आप नीचे रखते हैं तो उसकी लाउडनेस में भी थोड़ी सी कमी आती है। बट काफ़ी स्टैंडर्ड टाइप का जो Speaker सिस्टम है वो यहाँ पर लगाया गया है। Camera सिचुएशन की अगर आप बात करते हैं तो बैक पर मेन Camera जो है वो आठ मेगापिक्सल का लगाया गया है और उसके अलावा I think एक पोर्ट्रेट सेंसर जो है वो इंक्लूड किया गया है, तो आपको एक पोर्ट्रेट सेंसर की ऑप्शन भी मिल जाती है। यहाँ पर लो लाइट मोड भी दिया गया है और मैंने कुछ पिक्चर्स वगैरह यहाँ पर बैक Camera से क्लिक की हैं, जो यहीं पर अपने सेट में क्लिक की हैं, तो वो दिखा देता हूँ मैं आपको। पिक्चर्स को जब आप ओपन करते हैं तो वो लोड होने में थोड़ा सा टाइम लेती हैं, बट पिक्चर्स के अंदर आपको अगेन डिटेल जो है वो ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। ये जो तस्वीर है ये नॉर्मल मोड में ली गई है।
और दूसरी जो तस्वीर पहले मैंने आपको दिखाई है ये लो लाइट मोड के अंदर ली गई है। तो दोनों लो लाइट और नॉर्मल मोड में कोई ख़ास ज़्यादा फ़र्क है नहीं। एक चीज़ जो कि इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इसके अंदर आपको ए आई ब्यूटी फिल्टर्स भी मिल जाते हैं और फ्रंट Camera जो है वो फाइव मेगापिक्सल का लगाया गया है और फ्रंट Camera की क्वालिटी मुझे डिसेंट लगी है फाइव के हिसाब से। तो आप अगर सेल्फीज़ लेते हैं इस रेंज के अंदर ये आपको ठीक रिजल्ट प्रोवाइड कर देगा। वीडियो रेजोल्यूशन की अगर आप बात करते हैं तो full H D video resolution जो है ये मोबाइल फ़ोन प्रोवाइड करता है। पोर्ट्रेट मोड भी यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर हम किसी चीज़ की पोर्ट्रेट खींच के भी देख लेते हैं कि ये किस हद तक जो है वो पोर्ट्रेट प्रोवाइड करता है। अगेन थोड़ा सा लोड होने में टाइम लेता है बट पोर्ट्रेट मोड जो है वो ठीक तरीके से काम कर रहा है और बैक पर जो सेंसर है आई थिंक पोर्ट्रेट मोड के लिए ही दिया गया है। अदर देन दैट यार मोबाइल फ़ोन का जो ओवरऑल लुक और फील है वो भी मुझे डिसेंट लगी है। आ, एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा कि नीचे वाली साइड पर जो चार्जिंग पोर्ट है वो माइक्रो यूएसबी की दी गई है और इस मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल रही है। तो ये चार्ज होने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगाएगा, लेकिन बैटरी की जो ओवरऑल टाइमिंग है वो काफ़ी बेहतर होने वाली है क्योंकि पाँच हज़ार एम एच की बैटरी कोई बहुत बड़े Processor के साथ नहीं लगाई गई, तो उसकी वजह से जो बैटरी टाइमिंग है उसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इस रेंज में जो फ़ोन्स आ रहे हैं उनके बारे में आपके क्या Opinions हैं। अगर मैं अपना experience यहाँ पर सम अप करूँ तो यार मैं ये कहूँगा कि आज से अगर आप दो साल पहले चले जाते हो ना तो there was a very big gap जो कि तीस हज़ार की रेंज में फ़ोन्स में और लेट से पंद्रह या बीस हज़ार की रेंज के फ़ोन्स में होता था। और मैं हमेशा कहता था कि भाई पंद्रह बीस हज़ार की रेंज का फ़ोन ख़रीदना ही नहीं चाहिए, लेकिन अब वो गैप जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता करके फिल हो रहा है। इवन जो फ्लैगशिप फ़ोन्स है उनमें भी कोई ज़्यादा चेंजेस आ नहीं रहे, जिसकी वजह से हमें लोअर रेंज की जो डिवाइसेस हैं वो अच्छी क्वालिटी में और अच्छे स्पेक्स के साथ देखने को मिल रही हैं। तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि इस फ़ोन के रिलेटेड आपके क्या Opinions हैं। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।